श्रतितगर के धमतरी जिले के नगरी में महानदी महिला संग का वार्षिक अधिवेशन आयोजित किया गया था इसमें जिले के धाई हजार महिलाओं ने हिस्सा लिया इन में से कई समू अपने द्वारा बनाये गए खादसामगरी उत्पादन किये जा रहे हैं साखसबजी और कई आवश्चक चीजों को प्रदश्चित किया इस समू में 102 पंचायत के 222 गाओं के 2107 महिला समू के तकरीबन धाई हजार लोगों ने हिस्सा लिया अभी तक इन समू ने 2 करोड से जादा रुपए की बचित भी की है इससे महिलाओं में अलग तरह का आत्मईश्वाज बढ़ा है राश्ट्री आजिवी का मिशन द्वारा महिला समू को संबल बनाये जा रहा है दीदी मड़ई में पहुंचे महिलाओं को सरकार के विभिन्य योजनाओं की जानकारी दी जा रही है ताकि महिलाओं घर से निकल कर अपने जीवन को परिवर्तन कर सके और स्वावलम बिद बन सके आयोजन का मुख्य उद्देश संग से जुड़ी महिलाएं आगंतुप महिलाओं को जागरू कर उन्हें भी आजिवी का मिशन के अंतरगत जोड़कर उनके जीवन में रोश्णी फेलाने का काम करेगी आज का उद्देश यह है कि इसमें जो महिलाओं है समाज में बहुत सारी जो कुरितिया हैं बुड़ाईया स्वेम सायता समू में शामिल होने के बाद इस तरह से घर से निकली है। सभी महिलाओं ने दीदी मड़ाई के मादधम से आजी विका को बढ़ाने में सहचता की बात कही। महिलाओं का मानना है कि महानदी महिलासंग के द्वारा ग्रामेन महिलाओं को स्वावलंबित किया जा रहा है जिससे अब महिलाओं घर बैठी ही आमदनी कर पा रही है। समु के वज़े से महिलाओं की आर्थिक स्थिती बहतर भी हो रही है। है में समु में 2013 में मतलब सब प्रदान संसा के लोग आए मतलब हमारे बगरुम नारा पंचाद में और जो आश्रिद गाह हैं उन लोग जूड़े थे और समु में जूड़कर मतलब बचत के सांसात में कुछ अच्छा मतलब जैसे कि हमारे तरह जमीन है तो टीगरा भरी है त मतलब दीदी लोग आएं कि आपके गाओने समय कॉंब जूड़ो और मतलब कौन कोंव से विकास होता है कि कैज सब जानकारी दिये हैं और जुड़ें मैं पहली गहर से बाहर नहीं निकल ती और आज मतलब यहां संग की अध्यक्ष्य बन गई हूं अब है तो गाउं के लिए कुछ और अच्छा तरीका से मतलब महिलाओं को आगे लाने के लिए गाउं के जो गरीब महिला है उनको कैसे सासन की योजना कराब दिनाना है सब चीज के बारे मतलब काम करती हूं जी सर मेरे जीवन में बहुत कुछ बदलाव आया मैं दिदी लोग को हमेशा उस्ताहित करती हूं और उसे मुझे अच्छा लगता है और मैं उनके सासनाथ दिदी लोग के सासनाथ मेरे को भी बहुत कुछ सीखने को मिला बहुत कुछ जानने को मिला और मेरे घर परिवार में मैं अपने आर्थिक द्रिष्टी से मैं विकास करना चाहाती हूं मैं अपने समू के माध्यम से मैं अगरवत्तिक मसीन लगाई हूं और जो हमारे लिए अच्छा है और उस पर हम लोग काम कर रहे हैं और अपने दिदी लोग को भी मैं प्रोशाहित करती रही हूं सासन के द्वारा हमको CIEP राशी समूदाइक निवेश की राशी साथ हजार पर समों के लिए मिलता है तो उसके माध्यम से दिदी लोग को प्रोशाहित करते हैं कि आप लोग आए और जो राशी सासन से हमको मिल रहा है उसको लाब लीजिए और कुछ बैपार कीजिए कुछ दंधा कीजिए और इस तरह हम लोग दिदी को आगे बढ़ा रहे हैं सर इस महा एधिवेशन को दिदी मड़ाई भी कहा जा रहा है जाहिर है इसमें सभी दिदी मिलकर न केवल अपने परिवार बलकि देश को खुशाल बनाने में लगे हुए हैं जिससे देश और विट्स के लिए बेल आइकोन के दबार देश टीवी वी रिपोर्ट यू डिसाइट